किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। जंगली जानवर जैसे कि नील गाय, सुअर आदि जंगली जानवरों से हम हमारी फसलों को कैसे बचाएं, इस वीडियो में चार ऐसे देसी तरीके मैं आपको बताऊंगा। इन तरीकों से बिना किसी खर्चे में आप अपनी फसलों को नील गाय के प्रकोप से बचा सकते हैं। तारबंदी या जालीबंद आदि में काफ़ी ज़्यादा खर्चा आता है, जिससे जो मध्यम वर्गीय किसान होते हैं वो ये सब नहीं कर पाते हैं और नील गाय उनकी फसलों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे देसी तरीके बताऊंगा जिनमें नाम मात्र का खर्चा आएगा और आ, आप इन तरीकों को अपनाकर नील गाय, जंगली सुअर आदि से अपनी फसलों को बचा सकते हैं। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, आप इस वीडियो को पूरा देखिए, लाइक कर दीजिए, शेयर भी कीजिए। जो किसान हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जिससे हम आगे कोई भी नई जानकारी लेकर आए तो तुरंत आपको वीडियो देखने को मिल सके। किसान भाइयों, वैसे तो अगर आप नीलगाय या जंगली सुअर से सौ फीसदी अपनी फसलों को बचाना चाहते हैं तो या तो आप अपने खेत के चारों तरफ बाउंड्री करवाए, जाली बांधे या तारबंदी करवाए ताकि आपके खेत में नीलगाय ना आ पाए। लेकिन मध्यम वर्गीय किसान भाई इतना खर्चा नहीं कर पाते क्योंकि खेती में काफ़ी ज़्यादा खर्चा होता है, जिससे किसान भाई सभी इतना खर्चा नहीं कर पाते हैं। ये जो चार तरीके हैं, बहुत से किसान भाई इन तरीकों को अपनाते हैं। मैंने भी इंटरनेट से जानकारी प्राप्त की है और मैं आप तक शेयर कर रहा हूं। अगर आपको ये जानकारी पसंद आती हो तो वीडियो को नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। पहला तरीका है, आपको मेडिकल स्टोर से फिनाइल की बोतल लेकर आना है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बदबू देता है। उसको एक लकड़ी लेना है, लगभग इस साइज़ की आपको एक लकड़ी लेना है। उसके ऊपर आपको कपड़ा बांधना है, कपड़े के ऊपर उस फिनाइल की बूंदें आपको डालना है। जिस फसल में नीलगाय आती है, जिस साइड से नीलगाय आती है, उसी साइड पर आपको उस लकड़ी को रोप देना है। कहने से मेरा मतलब है कि खेत की मेड़ पर आपको उसको खड़ी कर देना है, उस पर फिनाइल की बूंदें डाल देना है, जिससे क्या होगा, उस साइड से नीलगाय आएगी तो उसमें फिनाइल में काफ़ी ज़्यादा बदबू आती है। वो बदबू नीलगाय को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगी, जिससे नीलगाय उस फसल को खाना छोड़ देगी, उस खेत में दोबारा लौट कर नहीं आएगी। यह तरीका बहुत ही पॉपुलर तरीका है, बहुत से किसान भाई इसका उपयोग करते आए हैं। हमने खुद ने भी इसको ट्राई किया था और हमने हमारी फसल को नीलगाय के प्रकोप से बचाया था। तो इस तरीके को भी आप अपना सकते हैं। दूसरे तरीके की बात करें तो जो नील गाय का गोबर होता है, जहां पर नील गाय बैठती है वहां से आपको नील गाय का गोबर को एकत्रित करना है, उसको अच्छी तरह से पीसना है, पानी में घोल तैयार करना है। घोल तैयार करने के बाद जिस फसल में भी नील गाय आपके नुकसान करती है, जैसे कि गेहूं में आपके नील गाय आती है, रोजाना गेहूं की फसल को खाती है, तो उस गोबर का घोल तैयार करने के बाद जो हमारी गेहूं की फसल है उसके चारों तरफ आपको छिटक देना है। स्प्रे पंप की सहायता से आप छिटक सकते हैं या बाल्टी से आप डायरेक्ट भी छिटक सकते हैं।
नील गाय का गोबर हमारी फसल पर जाएगा। जब नील गाय उसको खाने आएगी तो उसका गोबर देखकर उसको काफ़ी ज़्यादा बदबू भी आएगी, जिससे उस खेत को वो छोड़कर चली जाएगी। नील गाय का गोबर उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है, जिस कारण उस खेत में आना छोड़ देगी। इस तरीके में भी बिल्कुल नहीं खर्च, एक मात्र एक रुपये का भी खर्चा नहीं आएगा और आप नील गाय से अपनी फसलों को बचा सकते हैं। तीसरे तरीके की बात करें तो इस तरीके में आपको तीन लकड़ियाँ लेना है। तीनों लकड़ियों को ऊपरी सिरे को आपको धागे या रस्सी से बांध देना है। जैसा कि आप वीडियो के ऊपर फोटो में देख पा रहे हैं, इसी तरह से आपको लकड़ियों को बांधना है। जिस भी फसल में नील गाय आती है उस फसल में आपको इन तीनों लकड़ियों को खड़ा कर देना है और इनके बीच में आपको एक पतला धागा लटकाना है। पतले धागे पर आपको जो टॉर्च आती है, जिसे बैटरी बोलते हैं, सभी किसान भाइयों के घर में मिल जाती है, उस टॉर्च को आपको बांध कर लटका देना है। और जब रात होगी तो रात में आपको उस टॉर्च को चालू कर देना है। रात में तेज़ हवा आती है, जिससे वो टॉर्च गोल गोल घूमने लगती है। जैसे ही टॉर्च घूमेगी उसकी रोशनी खेत के चारों तरफ घूमेगी, जिससे नील गाय अगर आपके खेत में होगी तो वो देखेगी हमारी कोई रखवाली कर रहा है तो खेत को छोड़कर चली जाएगी। और अगर आपके खेत में नील गाय या सुअर आने की सोचेंगे तो उनको लगेगा कि खेत में किसी व्यक्ति पहरा दे रहा है या कोई व्यक्ति खड़ा है, जिस कारण भी नील गाय उस खेत में नहीं आएगी और नील गाय हमारी फसलों को खाना छोड़ देगी। यह तरीका भी काफ़ी पॉपुलर है, इससे भी आप फसलों को नील गाय के प्रकोप से बचा सकते हैं। चौथे तरीके की बात करें तो इसमें आपको एक दीपक लेना है। मिट्टी का दीपक अगर आप किसान है सबके घर में मिल जाता है। और जिस फसल में नील गाय आती है, जैसे गेहूं के खेत में नील गाय आती है, जिस साइड से नील गाय आती है उस साइड पर आपको उस दीपक को रात को जला देना है। दीपक की रोशनी देखकर नील गाय जब भी उस खेत में आना चाहेगी उसको डर लगेगा कि खेत में कोई रखवाली कर रहा है या किसी ने आग लगा रखी है। इस डर से नील गाय हमारे खेत के चारों ओर नहीं भटकेगी, वो दूसरे किसानों की फसलों में चली जाएगी। इस तरीके से भी आप अपने फसलों को नील गाय के प्रकोप से बचा सकते हैं। इसके अलावा भी कई ऐसे देसी तरीके हैं जिनसे किसान कम से कम लागत में अपनी फसलों को नील गाय, जंगली सुअर आदि के प्रकोप से बचा सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये चार तरीके अगर आप अपनाते हैं तो आप कम से कम लागत में अपनी फसलों को बचा सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, अपने किसान साथियों के साथ शेयर भी कीजिए। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। धन्यवाद। जय किसान।